Chapter 12 Heron's formula exercise 12.1 first question. A traffic signal board indicating school ahead is an equilateral triangle with side A. Find the area of the signal board using Heron's formula. If its perimeter is 180 centimeter, what will be the area of the signal board? एक सिग्नल बोर्ड है जिस पे लिखा है School अहेड और ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है और इसकी ईच साइड है ए, स्मॉल ए। ठीक है, अब हमें इस सिग्नल बोर्ड का एरिया निकालना है herons formula यूज करके। इसका पेरीमीटर 180 सेंटीमीटर है। What will be the area of the signal board? तो सिग्नल बोर्ड का एरिया कितना होगा? तो देखिए, सबसे पहले हम हेरोन्स फॉर्मूले से इसका एरिया फाइंड करेंगे। तो देखिए पेरीमीटर कितना होगा, sum of all sides A plus A plus A, और सेमी पैरामीटर क्या होता है, पेरीमीटर अपॉन टू। तो पेरीमीटर हो गया थ्री ए और सेमी पैरामीटर एस हो जाएगा थ्री ए अपॉन टू। ठीक है, उसके बाद अब हम जो herons formula होता है उसके लिए क्या किस किस चीज की जरूरत होती है, S, S minus A, S minus B, S minus C. A B C क्या होगी, तीनों साइड्स। तो पहले हम निकालते हैं S minus A, A means first side. तो एस, एस क्या है हमारे पास, three A upon two minus A, first side क्या है, ए ही है। तो ये कितना हो जाएगा, टू एलसीएम आया, three A minus two A is equal to A by two. ठीक है, एस माइनस ए आ गया। अब निकालेंगे एस माइनस बी, बी मतलब सेकंड साइड, सेकंड साइड भी हमारे पास ए ही है तो ये भी ए बाय टू ही आ जाएगी। और एस माइनस सी यानी सेमी पैरामीटर में से थर्ड साइड माइनस करेंगे तो semi perimeter three A upon two और थर्ड साइड भी हमारे पास ए ही है। ठीक है, तीनों साइड्स क्योंकि ए थी तो ये भी आ जाएगी ए बाय टू। तीनों sides S minus A, S minus B, S minus C हमने फाइंड कर ली और तीनों क्या है, ए बाय टू है। अब एरिया क्या होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल का, सॉरी हेरोन्स फॉर्मूले से, अंडर रूट में S, S minus A, S minus B, S minus C. ठीक है, एस फिर ब्रैकेट में S minus A, next bracket में एस माइनस बी, फिर नेक्स्ट ब्रैकेट में एस माइनस सी। अब एस की वैल्यू है हमारे पास three A by two, S minus A, A by two, S minus B, A by two और एस माइनस सी भी ए बाई टू। अब देखिए इनका पेयर बन गया इन दोनों का, तो ये आ जाएंगे रूट से बाहर, और रूट में क्या क्या बचा, three A into A, three A by two into A by two, ठीक है। तो इसमें से देखिए ए का पेयर बन रहा है ऊपर और नीचे टू का पेयर बन रहा है, तो ये भी बाहर आ जाएंगे, A by two, A by two और ए बाई टू, इन दोनों का पेयर बन गया, तो इनमें से एक बाहर ले लेंगे और रूट में सिर्फ थ्री बचा। तो एरिया कितना हो गया हमारे पास, रूट थ्री, ठीक है, A into A, A square, two multiply two four upon four, ठीक है। तो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल हमारे पास आ गया root three A square upon four, जहां पर ए क्या है, साइड्स है। अब देखिए हमें पेरीमीटर गिवन है वन एट्टी सेंटीमीटर, तो पेरीमीटर क्या है हमारे पास, three A, three A is equal to one eighty, तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, one eighty divided by three means sixty, sixty centimetre, ठीक है। एक साइड आ गई सिक्सटी सेंटीमीटर। अब एरिया निकाल लेंगे हम इस फॉर्मूले का यूज करके, A is equal to root three upon four A square, ठीक है। फोर को हमने रूट थ्री के नीचे लिख लिया, तो रूट थ्री बाय फोर और ए की, ए की वैल्यू है सिक्सटी, सिक्सटी का स्क्वायर मीन्स सिक्सटी इंटू सिक्सटी, इसे कट के यहाँ पे आ गया फिफ्टीन, फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी, एक जीरो तो nine hundred, nine hundred root three centimetre square, ये आ गया पूरा एरिया। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, the triangular side, side wall of a flyover have been use for advertisement. एक फ्लाईओवर है, उसकी एक ट्रायंगुलर साइड्स है, साइड मतलब एक ट्रायंगुलर वॉल है, ठीक है, उसकी जो साइड्स हैं, तो मैंने सिर्फ ये एक ट्रायंगुलर बनाया है, ठीक है, एक ट्रायंगल बनाया है। The sides of the wall are one twenty two metre, twenty two metre and one twenty metre, ये तीनों साइड्स हैं, ठीक है। At the advertisement yield an earning of rupees five thousand per metre square per year. जो एडवर्टाइजमेंट है उसकी जो अर्निंग है वो रुपीज फाइव थाउजेंड है पर स्क्वायर मीटर, पर स्क्वायर मीटर पर रुपीज फाइव थाउजेंड पर ईयर हर साल के। A company hired one of its wall for three month, एक कंपनी ने वो जो वॉल है वो थ्री मंथ्स के लिए हायर्ड की है। How much rent did it pay, तो उसे कितना रेंट देना होगा। तो देखिए जो ट्रायंगुलर वॉल है ना, मैंने वो बना ली यहाँ पर, और इसकी तीनों साइड्स लिख लेते हैं, one twenty two metre, twenty two metre और ये वन ट्वेंटी मीटर, ठीक है। अब सबसे पहले हम इस ट्रायंगुलर वॉल का एरिया फाइंड करेंगे। तो एरिया क्या होता है, एरिया फाइंड करने के लिए पहले हम निकालेंगे S, S is equal to sum of three sides, one twenty two, one twenty plus twenty two divided by two. तो तीनों साइड्स आ गई टू सिक्सटी फोर, डिवाइडेड बाय टू किया वन थर्टी टू, ये आ गया सेमी, सेमी पैरामीटर, ठीक है, मीटर में आएगा। इसके बाद हम निकाल लेते हैं S minus A, one thirty two minus first side one twenty two is equal to ten metre. फिर S minus B one thirty two minus one twenty twelve metre. S minus C one thirty two minus twenty two is one one zero metre, ठीक है। इसके बाद हम एरिया निकालते हैं। Area of triangular wall S, S minus A, S minus B, S minus C, इसका यूज करा हेरोन्स फॉर्मूले का। एस आ गया हमारे पास one thirty two, S minus A ten multiply ten, S minus B twelve, यहाँ पे ट्वेल्व पुट किया, एस माइनस सी वन हंड्रेड टेन, ठीक है। अब इसके आगे हम कर लेते हैं इन नंबर्स के प्राइम फैक्टर्स। वन थर्टी टू यहाँ पे साइड में आप करते रहेंगे। वन थर्टी टू के प्राइम फैक्टर किए, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, थर्टी थ्री, इलेवन, वन, तो आ गया two into two into three into eleven, ठीक है। टेन को आप लिख सकते हैं टू इंटू फाइव, ट्वेल्व को लिख सकते हैं two into two into three, ठीक है, टू टू जो फोर, फोर थ्री जो ट्वेल्व। और फिर बचा one hundred ten, one hundred ten को मैंने ऐसे लिख दिया इलेवन इंटू टेन, ठीक है। वन हंड्रेड टेन को क्या लिखा मैंने, इलेवन इंटू टेन, तो इलेवन तो ऐसे ही रहा, इसके साथ फैक्टर बन, इसके साथ पेयर बन जाएगा, और टेन को लिख दिया टू इंटू फाइव, ठीक है। अब बनाते हैं पेयर, इस टू का पेयर बन गया, एक टू बाहर आ गया, इस थ्री से इस थ्री का पेयर बन गया, एक थ्री बाहर आ गया, इस इलेवन से इस इलेवन का पेयर बन गया, एक इलेवन बाहर आ गया, फिर इस टू और इस टू से एक पेयर बन गया, एक टू आ गया, फिर फाइव और ये वाला फाइव, जिस जिसका भी पेयर बनता जाए उसे उसमें से एक बाहर ले लो, यहाँ तक हो गया, ये भी हो गया, इस टू से इस टू का पेयर बन गया, ये भी टू बाहर आ गया, कोई भी नंबर नहीं बचा, सभी बाहर आ गए, ठीक है। अब कर देते हैं इनकी मल्टीप्लाई, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स इंटू इलेवन सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स इंटू टू फाइव जा ten, six six zero multiply two zero one three two zero, ठीक है। तो ये आ गया area of wall one three two zero metre square. अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है थ्री मंथ्स का रेंट। तो एरिया इतना है पूरा, ठीक है, मैं यहाँ पे कर रही हूँ। अब रेंट कितना है, five thousand rupees per metre square, ठीक है, five thousand rupees per metre square per year. तो अब आप एरिया को लीजिए, एरिया से मल्टीप्लाई कीजिए फाइव थाउजेंड रुपीज़, क्योंकि हमारे पास है पूरा एरिया वन थ्री टू जीरो और एक मीटर स्क्वायर की का रेंट कितना है फाइव थाउजेंड, तो इसलिए मल्टीप्लाई कर दिया फाइव थाउजेंड से। पर ईयर का है और हमने लिया है सिर्फ थ्री मंथ्स के लिए, तो थ्री मंथ्स के लिए कितना हो जाएगा, थ्री मंथ्स को ईयर में बदल दो थ्री बाई ट्वेल्व, ठीक है, थ्री मंथ्स को ईयर में बदल दिया थ्री बाई ट्वेल्व। अब इसको कैलकुलेट करते हैं तो ये आ जाएगा थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर से इसको डिवाइड कर देते हैं, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर फाइव जा twenty, one three two zero multiply one two five zero, इन दोनों के मल्टीप्लाई करी, इन दोनों के मल्टीप्लाई करके आ जाएगा one six five zero triple zero, तो rupees sixteen lakh fifty thousand. Question three, there is a slide in a park, one of its side walls has been painted in some colour with a message keep the park green and clean. If the sides of the walls are 15 meter, 11 meter and 6 meter, find the area painted in color. तो ये हमें वो गिवन है जहाँ पे लिखा है keep the park green and clean, ठीक है, और इसकी साइड्स हमें गिवन है फिफ्टीन, इलेवन, सिक्स मीटर में है। अब हमें इसका एरिया निकालना है, ठीक है, जो पेंट करना है इसका पूरे ट्रायंगल का एरिया फाइंड करना है। तो देखिए तीनों साइड्स जो हो गई, पहले हमने वो लिखी। फर्स्ट साइड है A fifteen metre, B eleven metre, C six metre, ठीक है। तो पेरीमीटर क्या होगा, A plus B plus C, fifteen plus eleven plus six, thirty two metre, और एस हो गया पेरीमीटर डिवाइडेड बाय टू, ठीक है, एस होता है पेरीमीटर का हाफ, तो thirty two by two is sixteen metre. अब हमने फाइंड कर लिया S minus A, S minus B, S minus C, ये तीनों फाइंड कर लेते हैं। एस हो गया sixteen, sixteen minus first side fifteen is equal to one metre, sixteen minus second side eleven is equal to five metre, sixteen minus third side six is equal to ten metre, ठीक है। अब area of triangular park Is Heron's formula क्या होता है? S, S minus A, S minus B, S minus C. इसमें पुट करेंगे सारी वैल्यूज। सेमी पैरामीटर एस 16, फिर S minus A 1, S minus B 5, S minus C 10। ठीक है, अब कर देते हैं इनके प्राइम फैक्टर 16, 2 into 2 into 2 into 2, 5 5 ही रहेगा, प्राइम नंबर है, और 10 2 इंटू 5। ठीक है, अब ये पेयर बन गया, यहाँ से एक 2 बाहर आ गया, इसमें इस पेयर में से एक 2 बाहर आ गया, इस 5 का पेयर बन गया, इसमें से 5 बाहर आ गया, इस 2 का पेयर नहीं बना तो ये रहेगा रूट के अंदर ही। ठीक है, तो टू टू जो फोर, फोर फाइव जो ट्वेंटी, ट्वेंटी रूट टू मीटर स्क्वायर, ये आ गया एरिया जो पेंट होगा।